दुनिया को बदलने में अक्सर दशक या सदियां लग जाती हैं लेकिन कोरना वाइरस ने चद ही दुनों में पूरी दुनिया को बदल दिया Social Distancing के चलते हाथ भले नहीं मिल रहे हों, घले भी नहीं मिल रहे हों लेकिन हिंदुस्तान के नमस्ते पर पूरी दुनिया के दिल जरूर मिल रहे हैं Korona Wires के चलते हैं, दुनिया के सभी बड़े leaders नमस्ते करने की चला दे रहे हैं इस वक्त वैश्विक्स तरपर बचाव को मधनजर रखते हुए कई देश लॉकडाउन हो गए हैं जैसे इटली, स्पेन, फ्रांस कॉर्णा वाइरस से लडने के लिए भारत सरकार भी अपनी तरफ से सभी मुम्किन कोशिश कर रही है लेकिन इस लड़ाई में क्या हम अपना योगदान दे रहे हैं, एक अच्छे नागरिक होने का करतव निभा रहे हैं एंड ट्रस्ट मी गाइस, कॉर्णा की लड़ाई में हमारा हिस्सा, गवर्मेंट या फिर मेडिकल स्टाफ के हिस्से के आगे कुछ भी नहीं है हमसे क्या एक्सपेक्टेशन्स हैं, कॉर्णा वाइरस को लेकर सचेत रहें, अफवाओं पे विश्वास ना करें, पूरे इंडिया में मास गैदरिंग पे बैन है तो भीर भाड़ वाले जगों पे ना जाएं अगर किसी में कोरोना के सिम्टम्स देखें तो हेल्प लाइन नंबर पे तुरंत कॉंटाक्ट करके जानकारी दे और इलाज के वक्त मेडिकल स्टाफ का सहयोग दे हम सब इतना तो अपनी रिस्पॉंसिबिलिटी मान कर कर ही सकते हैं और करना भी चाहिए इस वीडियो में मैं आकडो की बात नहीं करूँगी बलकि कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिन पे बात करना जरूरी है कुछ लोग जो कोरोना वाइरस से संक्रमित हैं वो इलाज से भाग क्यों रहे हैं? कोरोना का टेस्ट क्यों नहीं करवाना चाहते? क्या उन्हें पता नहीं है कि जो भी उनकी कॉन्टाक्ट में आएगा वो भी कोरोना से पीडित हो जाएगा? उनकी पडिवार वाले भी संदिक्त हो जाएंगे और बच नहीं पाएंगे? दोस्तों इस वीडियो में बात करूंगे आपकी कि आप कैसे कोरोना वाइरस को रोकने में योगदान दे सकते हैं? वीडियो के एंड तक बने रहें? और हाँ एक छूटा सा योगदान आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करके भी दे सकते हैं ताकि आप इस रहस्त में वाइरस से जुड़ी सबी खबरों से वाकिफ रहें और दूसरों को भी अवेर कर सकें सबसे पहले बात करते हैं कोरोना से लोग इतने डरे हुए क्यूं है? जितनी बिमारी खतरनाक होती है उतना ही खतरनाक होता है उस बिमारी के बारे में अधूरा ग्यान और डर यही डर की वज़े से या तो लोग कोरोना वाइरस के लक्षन चुपा रहे हैं या फिर लक्षनों के होते हुए भी जांच नहीं करवाते और इसी वज़े से संक्रमन को आगे फैलते देर भी नहीं लगती। आजकल बहुत सारे स्टेट्स में ये भी देखा गया कि अगर कोई संक्रमित हो जाए उसका टेस्ट पोजिटिव आ जाए तो लोग भागने में भी देरी नहीं करते। तो आने वाला टाइम ही बताएगा। प्लीज जांच और इलाज की पूरी प्रक्रिया से आप डरिये मत। बहुत सामानने प्रक्रिया है। डॉक्टर नर्से सब देखबाल करते हैं। हाँ इतना जरूर है दोस्तों और परिवार वालों से कुछ समय के लिए अलग रहना पड़ता है। लेकिन ये सब की हिफाज़त के लिए है जिसमें आपका परिवार भी आता है। भी में कर देता है। बाहर कम जाएंगे तो आप इंफेक्ट भी नहीं होंगे। और यदि बाए चांस जाने अंजाने में आपमें वाइरस है तो बाकी लोग भी इंफेक्ट नहीं हो पाएंगे। स्क्रीनिंग से कॉरना वाइरस के इनिशल सिस्टम्स जल्दी पकड़ में आ जाते हैं। चाइना इसका लाइब एक्जामपल है वहाँ लोगों को क्वारंटाइन करना बहुत कारगर साबित हुआ। हर गाड़ी वाले बलकी लोगों के घरों में घुस-घुस के स्क्रीनिंग की जा रही थी। तो हम क्यों इससे घबरा रहे हैं? अपना संयोग नहीं दे रहे हैं? जरा सोचिये। अब बात करते हैं कि लोग क्वारंटाइन से क्यों भाग रहे हैं? लोगों का सरकारी स्वास्त विभाग में भरोसा ना होना आश्चर ये जनक नहीं है। इंडिया has weak health system around the world. भारत पब्लिक हेल्थ पर अपनी GDP का सिर्फ 1.28% खर्च करता है। WHO की यही जिनता है कि अगर भारत में ये वाइरस फैला तो बहुत नुकसान हो सकता है। क्योंकि हमारी अबादी बड़ी है, awareness की कमी है और स्वास्ते सुरक्षा का धांचा उतना मजबूत नहीं है। पर इस समय हमें समझना होगा कि ऐसे मुश्किल वक्त पर कम्या निकालना नहीं, बलकि आगे आके अपना संयोग देना जरूरी है। हमें ये realization होनी भी जरूरी है कि इस वक्त medical staff हमारा कितना overloaded है। तो अगर लोग इस तरह quarantine से भागेंगे और बाकी और लोगों को संक्रमित करेंगे, तो हम कोरोना से अपनी जंग कैसे जीतेंगे। मैं समझती हूँ, असान नहीं है, 14 दिन अलग थलग भी ना बहतर सुविधाओं के रहना, पर कोई और विकल्प भी नहीं है सरकार के पास। अब बात करते हैं कि क्या quarantine से भागना अपराध है, एक infected patient के quarantine से भागने के परिडाम बाकी लोगों के लिए घातक हो सकते हैं, इसका अंदाजा इसी बात से लगा लीजिए कि ये वाइरस चाइना के एक इंसान से फैलना शुरू हुआ और अब 160 देशों में, डेट लाग से जादा confirmed cases हैं, जी हाँ भागना तो अपराध है ही, साथ ही आपको ये भी बता दूँ कि उत्तर परदेश के चीफ मिनिस्टर योगी जी ने quarantine facility के साथ कॉपरेट ना करने वालों के खिलाफ कड़ी कारवाही करते हुए एक मजबूत उधारन सेट किया है, जिसमें उस व्यक् करता है, कमेंट करके जरूर बताएं, दोस्तो 90% आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, लाइक और कमेंट भी करते हैं, पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, कर लीजे ना प्लीज, आपका एक सब्सक्राइब मुझे होंसला देता है और अच्छा काम करने का, तो चल मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में